हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे आपके पार्टनर की current feelings इस वक्त की, वो आपके बारे में इस वक्त क्या सोच रहे हैं, कैसा फील कर रहे हैं और आगे क्या एक्शंस लेंगे। देखते हैं कार्ड्स में क्या निकलता है और आपको वही रखना है जो आपके साथ रेजोनेट होता है और जो आपके साथ रेजोनेट नहीं होता है उसे आपको इग्नोर कर देना है। आपकी कोई भी ज़ोडिएक साइन हो, आप इस रीडिंग को देख सकते हो। और यस, ये एक टाइमलेस रीडिंग है, आप जब कभी इस रीडिंग तक पहुंचोगे आपके लिए उस वक्त का मैसेज होगा। और सबकी एनर्जीज अलग अलग होती है, तो फिर सारी बातें आपके साथ रेजोनेट हो ये भी नहीं हो सकता है। तो बस आप देखिए कि आपके साथ किस तरह से रेजोनेट होती है, ठीक है। तो सबसे पहला ही कार्ड है यहाँ पे the world का, मतलब आप अपने पार्टनर के लिए उनकी पूरी दुनिया हो, उनको पता है उनकी सारी खुशियाँ आपसे जुड़ी हुई हैं। अगर वो आपके पास आते हैं तो उनको सब कुछ मिलेगा, आप उनकी विश फुलफिलमेंट हो। लेकिन वो the devil का कार्ड को देखते हुए पता चलता है कि उनके ऊपर ब्लैक मैजिक किया गया है और वो ग्रीड और लस्ट के चक्कर में किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो गए हैं और वो ब्लैक मैजिक के अंदर फंसे हैं और वहाँ से वो निकल भी सकते हैं। वो चाहें तो आपकी ओर बढ़कर अभी आ सकते हैं, लेकिन वो वहाँ से निकलने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, क्योंकि अगर वो वहाँ से निकलते हैं तो उनका वहाँ पे नुकसान हो सकता है, पैसों से रिलेटेड, प्रॉपर्टी से रिलेटेड, अगर कोई थर्ड पार्टी है तो उनसे रिलेटेड रिलेशनशिप में कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती है। और इसीलिए वो यहाँ पे टू ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है जो कि वो दुविधा में है, उनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि वो कौन सा डिसीजन ले, मतलब यहाँ पे जाए कि वहाँ पे जाए, उनको ये समझ में नहीं आ रहा है। वो आपके पास बढ़ना तो चाह रहे हैं, लेकिन फिर वो वहाँ के नुकसान के बारे में भी सोच रहे हैं कि अगर मैं जाता हूँ तो फिर बहुत बहुत बड़ा, मतलब वो ज़रा सा ग्रीड टाइप इंसान है, ज़रा से प्रैक्टिकल भी है। प्रैक्टिकल होने की वजह से वो इमोशनल साइड से ज़्यादा नहीं सोचते हैं, इसलिए उनको आपके इमोशंस की वो ज़्यादा मतलब कम वैल्यू करते हैं, इस तरह से आप बोल सकते हो। लेकिन उन्हें ये पता है कि आप उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, आप उनका इंतज़ार कर रहे हो। और यहाँ पे जजमेंट का कार्ड है तो आपके साथ जजमेंट ज़रूर होगा, आपको ज़रूर न्याय मिलेगा, क्योंकि आपको आपके पार्टनर जो है उनके दिल में आपके लिए फीलिंग्स है, लेकिन वो दिखाना नहीं चाहते हैं, ठीक है। आपके साथ अभी उन्होंने जो भी किया है ना वो सब ठीक होने वाला है, वो आपके पास लौटने भी वाले हैं, क्योंकि आपके ऊपर एंजल्स का गाइडेंस है, आपको एंजल्स सपोर्ट कर रहे हैं और इसीलिए वो आपके पार्टनर को आपकी ओर आने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। उन्हें अलग-अलग साइंस दिखाई दिए जा रहे हैं, जिससे कि उनको बार-बार आपकी याद आती है और उन्हें लगता है कि कहीं ना कहीं उन्होंने आपके साथ कुछ गलत किया है और वो दिमाग से ज़्यादा सोचते रहते हैं कि वो ऐसा क्या करे जिसके जिससे कि वो आपके पास आ सके।
ठीक है। जजमेंट का कार्ड फॉरगिवनेस को भी दर्शाता है, तो वो ये भी सोचते हैं कि अगर वो आते हैं तो शायद आप उनके ऊपर गुस्सा हो, उन्हें माफ़ करें ना करें, तो वो इन दो इन बातों को सोच समझ के फिर एक फ़ैसला लेके आपके पास आएंगे। लेकिन आपके साथ डेफिनेटली न्याय होने वाला है। यहाँ पे टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, वो दिखाता है कि ये टाइम इनके लिए अभी ये टाइम ज़रा सा हार्ड है, मतलब वो बैलेंस बनाने की कोशिश भी कर रहे हैं, वो जगलिंग कर रहे हैं सिचुएशंस में। उनको ज़रा सा यस फाइनेंशियल स्ट्रेस है, इसीलिए मतलब अगर वो आपके पास आते हैं तो उनको फाइनेंशियल डेफिनेटली नुकसान होने वाला है, इसीलिए वो सोच समझ कर नहीं आ रहे आपके पास, अपने आप को रोक रहे हैं आपके पास आने से। लेकिन वो बहुत जल्द आएंगे आपके पास। आपकी ये सारी सिचुएशन थोड़े दिनों के बाद चेंज होने वाली है, हमेशा के लिए नहीं है। ये बहुत जल्द सारी सिचुएशन उलट होके आपके लिए वो ठीक होके वैसे ही आपके पार्टनर, मतलब जैसे आपको चाहिए वैसे बन के वो आपके पास लौटने वाले हैं। बस आपको थोड़ा इंतज़ार करना है, समय के साथ सब कुछ ठीक होता जाएगा। आपको डिवाइन को सरेंडर कर देना है और डिवाइन वो सब कुछ करेगी जो आपके लिए सही है। दी स्ट्रेंथ, दी स्ट्रेंथ के कार्ड के साथ ये मतलब आपके पार्टनर अपने आप को स्ट्रांग बना रहे हैं आपके पास आने के लिए। और यस, उन्हें लगता है कि आपके पास आने में ज़रा सा रिस्क है, तो वो रिस्क उठाने के लिए भी अभी सोच रहे हैं। तो वो बहुत जल्द टाइम आ जाएगा कि वो डिसीजन अपना ले लेंगे, क्योंकि डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, तो अपना सही डिसीजन लेके वो आपके पास लौटेंगे। उनके पास अभी the chariot का कार्ड भी दिखा रहा है कि उन्होंने बहुत कुछ अचीव कर लिया है जो उन्हें चाहिए था, मतलब जो जिस ग्रीड चक-, ग्रीड के चक्कर में वो वहाँ पे गए थे, वहाँ पे उनको जो चाहिए था वो मिल चुका है। तो अभी वो वहाँ से निकलने के बारे में सोच रहे हैं, दिमाग लगा रहे हैं कि क्या ऐसी सिचुएशन आ सकती है, ऐसा क्या कारण बताया जा सकता है कि वहाँ से वो निकल कर आपके पास आए, क्योंकि आप उनके लिए पूरी दुनिया हो, वो आपसे बहुत प्यार करते हैं और आप ही के साथ अपनी आगे की लाइफ वो देखते हैं, आपसे शादी भी करना चाह रहे हैं। तो आपको बस डिवाइन पे सरेंडर करके एक सही टाइम का इंतज़ार करना है। और आपके पर्सन थोड़े से प्रैक्टिकल है, तो जब वो ज़रा से उनकी इमोशनल साइड भी डेवलप हो जाएगी, मतलब जब आप दोनों एक दूसरे की फीलिंग के साथ मैच करने लगोगे, तब वो डिवाइन टाइम आता है और आप दोनों एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो जाते हो फिर से। ओके, तो ये रीडिंग आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दो आप, और कुछ भी कहना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कह सकते हो, और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।